हेलो दोस्तों, एक बार फिर से हमारे यूट्यूब चैनल का स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे Number System का तीसरा क्लास। हाँ, थर्ड डे है। जो फर्स्ट और सेकंड नहीं देखे हैं वो पहले का देख लें। मैथ UP TET का मैथ जूनियर और Primary का साथ में लेके चल रहे हैं। ठीक दोस्तों, तीसरा क्लास देखेंगे आज। सबसे पहले देखेंगे वर्गों एवं घनों पर आधारित प्रश्न, पहले उससे कॉन्सेप्ट देखेंगे, फिर क्वेश्चन देखेंगे, फिर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे, फिर उसके बाद देखेंगे हम लोग क्रमागत संख्याओं को योग के बारे में, सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, सबसे छोटी संख्या क्या होगी, इन सब के बारे में चर्चा किया जाएगा। ठीक दोस्तों, तो सबसे पहले देखेंगे वर्गों एवं घनों पर। तो सबसे पहले हम देखेंगे प्राकृतिक, पहला देखेंगे प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योग। ठीक दोस्तों, क्या हो जाएगा, देखिए जब दिया हो एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, देखिए प्राकृतिक संख्या है एक से एन तक है, तो इसका स्क्वायर हो गया, तो इसका क्या सूत्र लगेगा, देखिए क्या लगेगा, एस सम क्या होता है, इसका मतलब होता है सम होता है एस, एस बराबर क्या हो जाएगा, N into N plus one two N plus one divide by total का डिवाइड बाई क्या हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। ठीक दोस्तों, दूसरा आपका हो जाएगा प्राकृतिक संख्याओं के घनों का योग। देखिए घनों का योग जब हो गया तो क्या करेंगे हम लोग, जो हम लोग हम लोग प्राकृतिक संख्या जब पढ़ते थे one plus two plus three का एन तक हो, तो इसका योग क्या होता था, N into N plus one divide by two होता था। इसी का हम लोग वर्क कर लेंगे, वही हमारा क्या हो जाएगा, हमारा घनों का योग हो जाएगा। देखिए N into N plus one divide by two का होल स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, ये हमारा कौन सा कॉन्सेप्ट हो गया, सेकंड कॉन्सेप्ट हो। तीसरा देखेंगे, तीसरा देखेंगे, तीसरा कह रहा है कि सम संख्याओं के वर्गों का योग। जब सम संख्या का दे दिया हो, जैसे दो का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर प्लस छः का square dot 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 N square तक दिया हो, तो उसका सूत्र क्या हो जाएगा आपका, सम बराबर हो जाएगा N into N plus one into N plus two by six हो जाएगा। ठीक दोस्तों, अभी हम लोग इन सबका अभी हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे, क्वेश्चन करने के बाद ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखेंगे। ठीक दोस्तों, उसके बाद देखिए दिया हुआ है विषम संख्याओं के वर्गों का योग। जब विषम संख्या दिया हुआ है उनके वर्गों का क्या है, देखिए एक का स्क्वायर तीन का स्क्वायर प्लस पाँच का स्क्वायर प्लस एन का स्क्वायर। ठीक ठीक दोस्तों, इसका क्या हो जाएगा, सेम फार्मूला होगा, जो हम लोग का सम संख्या के वर्गों का योग था वही विषम संख्याओं के वर्गों का योग हो जाएगा। अब देखिए एन क्या होता है, एन आपका अंतिम पद जो दिया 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 होता है वही हमारा एन होता है। ठीक दोस्तों, बात आपको समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं प्रैक्टिस क्वेश्चन पर चलते हैं। अब क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, देखेंगे पहले क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लें, जो फार्मूला कॉन्सेप्ट पढ़े हैं उसके प्रैक्टिस करने के बाद हम क्या करें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। जूनियर का, Primary का जो भी पूछा हुआ क्वेश्चन है इस चैप्टर में, इस टॉपिक से, तो इसके बारे में चर्चा किया जाएगा। ठीक दोस्तों, तो पहला क्वेश्चन देखिए, पढ़िए क्या लिखा हुआ है। पहला क्वेश्चन है आपका वन का square plus two square plus three square plus four square fifty square तक का क्या करना है हमको, योग निकालना है। तो क्या हो जाएगा, सूत्र क्या होता है, N into N plus one into two N plus one by six होता है। ठीक दोस्तों, एन की वैल्यू क्या है, पचास है, तो क्या करेंगे, एन की जगह पचास रख दीजिए, पचास रख दिए, फिर पचास देखिए यहाँ पर पचास प्लस वन हो गया, फिर टू इंटू एन की जगह क्या रखेंगे यहाँ पर देखिए पचास प्लस वन रख देंगे, फिर डिवाइड बाई क्या कर लेंगे, सिक्स कर लेंगे। देखिए यहाँ पर सिक्स लिखा है, उसके बाद क्या करेंगे, इसे क्या करेंगे, जोड़ लेंगे इसको, पचास एक इक्यावन हो जाएगा, पचास गुणे इक्यावन हो गया। फिर उसके बाद क्या करेंगे, पचास दूनी सौ, सौ एक सौ एक हो जाएगा। देखिए एक सौ एक है, यहाँ पर क्या करेंगे फिर देखिए दो तिहाई छः, तीन से काट देंगे, फिर यहाँ पर देखिए दो पच्चीस से कटा हुआ है तो पच्चीस बार काट देंगे, तो क्या बचेगा हमारा, देखिए जो बचेगा क्या बच जाएगा आपका पच्चीस इंटू सत्रह, यहाँ से सत्रह बच जाएगा आपका, यहाँ से सत्रह देखिए यहाँ से सत्रह बच गया है और यहाँ से एक सौ एक बच जाएगा। अब तीनों को गुणा करेंगे तो क्या आएगा हमारा four two nine two five. ठीक दोस्तों, आप गुणा करके चेक कर लीजिएगा, इतना ही आपका आंसर आ जाएगा। ठीक दोस्तों, ये कौन सा आपका हो गया, ये आपका वर्गों का प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का नहीं है, ये प्राकृतिक संख्याओं का योग है। ठीक दोस्तों, अब चलते हैं दूसरे क्वेश्चन पर देखेंगे। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पंद्रह का स्क्वायर, क्या कह रहा है, पंद्रह का स्क्वायर। ठीक दोस्तों, देखिए दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, पंद्रह का स्क्वायर प्लस सोलह का स्क्वायर डॉट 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 कहाँ तक बीस का स्क्वायर पूछा हुआ है। देखिए इसमें कंफ्यूजन में क्या किया है, स्टार्टिंग का जो नंबर है एक से चौदह तक को हटा दिया गया है, उसका पूछ लिया गया है कि पंद्रह के स्क्वायर से बीस के स्क्वायर का हमको क्या करना है, योग ज्ञात करना है। यदि आप लोग इसको करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा, आप लोग को जो तरीका बताया हूँ फार्मूले से उसका यूज करके यहाँ पर करेंगे। ठीक दोस्तों, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, जहाँ पर दिया है आपका पंद्रह के पहले कहाँ आ जाएगा, एक से चौदह तक। देखिए एक से क्या हो जाएगा चौदह तक, एक से चौदह का स्क्वायर हमको ज्ञात कर लेंगे। ठीक है दोस्तों, एक से चौदह का स्क्वायर ज्ञात कर लेंगे और क्या करेंगे, एक से कहाँ तक बीस तक, एक से लेके कहाँ तक बीस तक का एक बार, एक बार निकालेंगे योग। एक से बीस तक का निकालने के बाद एक से चौदह का जो वैल्यू निकालेंगे, एक इतने पूरे में से क्या करेंगे, एक से, एक से चौदह तक को घटा लेंगे तो जो बीच का बचेगा वही तो हमारा हो जाएगा। यही तो पूछा है बीच का ही, तो पूरे में से जो पहले का है उसको घटा लेंगे तो बीच का जो बच जाएगा वही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक दोस्तों, तो सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, चौदह का निकाल लेंगे, एक से चौदह तक का। देखिए एक से चौदह तक का है N into N plus one, two N plus one, उसके बाद डिवाइड बाई सिक्स कर लेंगे। ठीक दोस्तों, यहाँ से हम कैलकुलेशन करेंगे तो चौदह गुणे चौदह गुणे चौदह प्लस एक, चौदह टू इंटू चौदह प्लस वन, तो क्या हो जाएगा चौदह चौदह एक पंद्रह, पंद्रह और देखिए पंद्रह दूना तीस, तीस नौ नौ उनतीस, चौदह अट्ठाईस एक उनतीस हो जाएगा। ठीक दोस्तों, यहाँ पर उनतीस आ गया। अब देखिए नीचे क्या है सिक्स है, तो क्या करेंगे सिक्स से क्या करेंगे हम लोग कैलकुलेशन कर लेंगे। ठीक दोस्तों, जब कैलकुलेशन करेंगे तो क्या आ जाएगा आपका पैंतीस गुणे उनतीस आ जाएगा। उनतीस में क्या करेंगे हम लोग गुणा कर देंगे पैंतीस में, तो क्या आ जाएगा एक हज़ार पंद्रह आ जाएगा। ठीक है, ये किसका मान आ गया, एक से चौदह तक का मान आ गया हमारा। कहाँ तक का, एक से चौदह तक का, एक से चौदह तक का मान आया। अब क्या करना है हमको, टोटल करना है। टोटल करने के लिए क्या करेंगे हम लोग, टोटल करने के लिए एक से बीस तक का निकालना है, तो एन के मान क्या हो जाएगा बीस का। देखिए लास्ट का नंबर लेते हैं, अंतिम पद लेते हैं, तो अब बीस का, अब एक से बीस तक का निकालना है। देखिए एक से शुरू होना चाहिए तभी ये फार्मूला लगेगा। ठीक दोस्तों, एक से स्टार्ट वाला फार्मूला है, यदि आप बीस से स्टार्ट होगा तो बीच का नहीं निकाल सकते डायरेक्ट, पहले का एक से निकालना पड़ेगा, फिर जाके आपको पूरा निकाल के बीच वाला पद निकालना पड़ेगा। ठीक दोस्तों, अब देखिए अब एन की वैल्यू बीस है तो बीस रख देंगे, बीस इंटू बीस प्लस एक इंटू क्या है दो इंटू बीस प्लस एक। ठीक दोस्तों, क्या कहें फार्मूला पर लगा दिए हैं, बस फार्मूला पर रखना है। उसके बाद इसको कैलकुलेशन करिएगा, देखिए बीस गुणे क्या आ जाएगा बीस एक इक्कीस, और यहाँ पर बीस नौ चालीस एक इकतालीस हो जाएगा, डिवाइड बाई सिक्स है। अब क्या करेंगे इसको काट लीजिएगा, तो काटने के बाद क्या आ जाएगा आपका, देखिए दो दा में बीस हो जाएगा और दो तिहाई छः, देखिए तीन है, अब तीन सते इक्कीस, तीन सात यहाँ हो जाएगा, तो दस छः के साठ, छः सते बयालीस, तो कितना आ जाएगा आपका, देखिए यहाँ से गुणा करिए सॉरी यहाँ से गुणा करिए आप, देखिए ऊपर करते हैं, ठीक है दोस्तों। ऊपर करने के बाद देखिए दस बचा, दस गुणे सात गुणे इकतालीस, देखिए यहाँ पर क्या हुआ, दस गुणे इकतालीस, ठीक दोस्तों। तो क्या करेंगे, सात के गुणा करिएगा, पहले इसमें करिएगा, जीरो छोड़ दीजिएगा, सात एक कम सात हो जाएगा, फिर सात चौक को अट्ठाईस हो जाएगा। और कितने जीरो हैं, एक जीरो है, तो एक जीरो क्या करेंगे हम लोग बढ़ा देंगे, तो क्या आ जाएगा हमारा आंसर आ जाएगा अट्ठाईस सत्ताईस इसका हो जाएगा, ठीक है। किसका, एक से बीस तक का हमको ज्ञात क्या करना है, पंद्रह से बीस तक का ज्ञात करना है। तो हम लोग क्या करेंगे, एक से चौदह तक का घटा लेंगे। एक से चौदह तक का क्या आया था हमारा, एक से चौदह तक का क्या आया था, एक हज़ार पंद्रह आया था। तो पूरे में से क्या है, अट्ठाईस पूरा है आपका टोटल है, कितना है, सॉरी अट्ठाईस सौ सत्तर पूरा है। क्या करेंगे, एक हज़ार पंद्रह घटाएंगे तो क्या आ जाएगा आपका, जीरो में से पाँच जाए नहीं जाएगा, दस हासिल लेगा दस, दस में से पाँच जाए पाँच, यहाँ पर सात छः बचेगा, छः में से एक जाए पाँच, और यहाँ पर देखिए आठ में से जीरो जाए तो क्या बचेगा, आठ बचेगा, यहाँ पर दो, दो में से एक जाए एक बचेगा, तो क्या आंसर आ जाएगा अट्ठारह सौ क्या हो जाएगा, पचपन हो जाएगा। ठीक दोस्तों, ये हमारा आपका सेकेंड आंसर था सेकेंड क्वेश्चन का। अब चलेंगे थर्ड क्वेश्चन पर चलेंगे। थर्ड क्वेश्चन का देखेंगे क्वेश्चन क्या है। थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या आ गया, क्यूब पर आधारित आ गया, मतलब घनों पर आधारित आ गया क्वेश्चन। तो घनों का क्या था, n into n plus one by two का पावर टू होता था। ठीक दोस्तों, अब देखिए एन का मान क्या है, यहाँ पर देखिए एन का मान आपका क्या दिया हुआ है, एन का मान दिया हुआ है आपका यहाँ पर क्या दिया हुआ है आपका, एन का मान बीस दिया हुआ है। तो क्या करेंगे, बीस रख देंगे यहाँ पर, देखिए क्या लिखा हुआ है आपका बीस यहाँ पर रख देंगे। ठीक दोस्तों, तो एन का मान यहाँ पर बीस रखिएगा। बीस रखने के बाद देखिए बीस इंटू बीस प्लस एक का बटे टू का होल स्क्वायर। ठीक दोस्तों, जैसा मैंने लिखा हूँ जहाँ पर यहाँ पर लिखा हूँ, देखिए बीस इंटू बीस प्लस एक का बाई टू का होल स्क्वायर। ठीक है, अब यहाँ से देखिए काट दीजिएगा, दो दहा में बीस, दस गुणे इक्कीस का पावर टू। अब दस का स्क्वायर क्या होता है, सौ होता है। फिर दोस्तों क्या होता है, सौ होता है। इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है। अब दोनों का गुणा कर लेंगे, गुणा करने का मतलब यह है कि दो जीरो है तो चार सौ इकतालीस के आगे दो जीरो बढ़ा देंगे, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा, इकतालीस चवालीस सौ, मतलब चौवालीस हज़ार सौ आ जाएगा आपका आंसर। ठीक है दोस्तों, अब देखेंगे अगला क्वेश्चन, तीस चौथे क्वेश्चन पर चलेंगे। ठीक है दोस्तों, क्योंकि टाइम कम है इसीलिए हम सोल्यूशन पहले बता दे रहा हूँ, उसको समझा दूंगा आप लोग को, तो आपको पीडीएफ भी प्रोवाइड हो जाएगा और जल्दी जल्दी आपका कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, आप लोग का टेट का भी कंप्लीट, टेट का भी सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा और आप सीटेट का पेपर देने वाले हैं, वहाँ से आपका पंद्रह नंबर यहाँ से कवर हो जाएगा। और जूनियर का भी हम लेकर चल रहे हैं साथ में, जूनियर के क्वेश्चन भी आपको दिखाएंगे, अभी अभी प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चन, इसी के साथ हम आपको दिखाएंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, तो जल्दी जल्दी करने के चक्कर में हम लोग आपको डायरेक्ट नहीं पढ़ा पा रहा हूँ, लाइव नहीं आ पा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, इसीलिए हम कॉपी पर लिख के आपको आंसर दिखा दे रहे हैं और इससे ये फायदा होगा कि आपको जल्दी जल्दी कोर्स भी कंप्लीट हो जाएगा और आप जल्दी से मैथ भी तैयार कर लेंगे और भी सब्जेक्ट आप पढ़ने का मौका मिल जाएगा आपको और अच्छे मार्क्स भी ला सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसीलिए मैं ये काम करना शुरू किया हूँ कि आप लोग को जल्दी से समाप्त करना सिलेबस, इसीलिए आप कॉपी पर मैं पढ़ाऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो अब देखेंगे अगला टॉपिक पर, अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन पढ़ने के बाद टॉपिक चेंज करेंगे। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि टू स्क्वायर क्या है दोस्तों, टू स्क्वायर क्या दिया हुआ है, two square plus four square plus six square plus eighteen square. देखिए ये क्या आ गया आपका, देखिए सम संख्या दो चार छः, ये सम संख्या हो गया ना। सम संख्या का क्या बताया था फार्मूला, क्या बताया था, N into N plus one into N plus two divide by six. देखिए जैसे मैं यहाँ पर लिखा हुआ हूँ फार्मूला, उसी पर हम लोग वैल्यू पुट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो दोस्तों वैल्यू क्या है, एन का मान क्या आ गया, बीस आ गया, तो बीस यहाँ रख दिए, बीस प्लस एक, बीस प्लस दो, देखिए तो बीस इक्कीस बाईस तीनों लगातार हो जाएगा आपका। इसी टाइप से आपका क्या होता है इसमें, देखिए ये क्या है, सम संख्या है, विषम संख्या में भी यही हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए विषम संख्या का नहीं करवा रहे हैं, सम संख्या का ही करवा देते हैं आपका, यही आपका हो जाएगा, दोनों कवर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो बीस इक्कीस, अब सबसे भाग दीजिए, तो भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए सबसे पहले क्या करिएगा, इसको काटिएगा दो से, तो दो दाम में बीस, दो तीन छः, तो तीन सत्त इक्कीस, तो कितना हो जाएगा दस गुणे सात गुणे बाईस। अब नीचे आइए क्या हो जाएगा बाईस। देखिए क्या करना है, सबसे आसान मल्टीप्लाई सात से गुणा इसमें करिएगा, क्या करिएगा सात दूना चौदह और सात दूना चौदह एक पंद्रह। ठीक दोस्तों, कितना जीरो बढ़ाएंगे, एक जीरो बढ़ा देंगे तो क्या आंसर आ जाएगा पंद्रह सौ चालीस हो जाएगा। ठीक दोस्तों, कितना आ जाएगा आपका पंद्रह सौ चालीस हो जाएगा। I hope ये बात आपको समझ में आ गया। अब अगले क्वेश्चन में चलेंगे, अगला क्वेश्चन देखेंगे क्या कह रहा है। ये देखिए एक टेट 2018 में, एक साल पहले की बात है, 2018 में क्वेश्चन आया था, बहुत कंफ्यूजन हो गया था इस क्वेश्चन में। देखिए अब आप लोग देख के क्वेश्चन कर सकते हैं कि आप लोग को कैसे करना है। इतना क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करवा रहा हूँ कि आप लोग को कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको आंसर भी कुछ कुछ याद हो जाएगा और वहाँ पर जाके आप लोग डायरेक्ट टिक कर सकते हैं। आपको बता दूँ टेट में कम से कम टेन परसेंट क्वेश्चन आपको रिपीटेड मिलेंगे आपको, ठीक है दोस्तों, टेन परसेंट क्वेश्चन आपको रिपीटेड मिलेंगे, किसी न किसी टॉपिक से आपको जरूर मिल जाएंगे। पिछले पिछले दस पाँच सालों में दो हज़ार ग्यारह से पेपर हुआ है, ग्यारह बारह में नहीं हुआ था, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस, ठीक है दोस्तों। अब बीस का होने वाला है, उसमें मिला लीजिएगा, पिछले साल का सारा पेपर मैं करवाऊंगा। पंद्रह दिन बाद आप लोग को हो सकता है पंद्रह बीस दिन बाद आप लोग को सारा पेपर एक साथ दे दूंगा प्रीवियस ईयर का, वहाँ से आप लोग पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, पहले हम एक क्वेश्चन करवाते हैं, पहले टॉपिक वाइज क्लियर करते हैं एक एक टॉपिक, फिर उसके बाद हम लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इसी में करेंगे और एक साथ जब लेना होगा तो एक वीडियो में बना दूंगा आपको, वहां से आप लोग पूरे साल का देख सकते हैं। एग्जाम के पहले आपको सी टेट एग्जाम के पहले और टेट एग्जाम के पहले ही आपको करवा देंगे। ठीक है दोस्तों, पांचवें क्वेश्चन देखिए क्या कर रहा है, टेट दो अठारह Primary में पूछा हुआ है, वन का square plus two square plus dot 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 N nine का स्क्वायर बराबर दो सौ पचासी। देखिए इसका वैल्यू क्या किया गया है, इसका वैल्यू दे दिया गया है। पूछा क्या है, 0.11 का स्क्वायर प्लस 0.22 का स्क्वायर प्लस 0.99 का स्क्वायर का मान पूछा हुआ है। ठीक दोस्तों, देखिए इसमें आपका ऑप्शन में दे दिया हूँ, देखिए ऑप्शन से देखिए सेम बहुत कुछ मिलेगा। देखिए 2.4, 0.3, 0.44, तुक्का नहीं मारना है। अभी आप लोग को आंसर दिखाऊंगा तो आप लोग कैसे करेंगे उसी हिसाब से करेंगे। ठीक दोस्तों, इसमें सबसे पहले क्या करना है आपको, देखिए यहाँ पर हमको क्या, क्या करना है, जैसे 0.11 है तो क्या करना है, इसको दशमलव में हटा के हम लोग क्या करेंगे, दशमलव हटा के क्या करेंगे हम लोग बटे में चेंज करेंगे। तो ग्यारह बटे दशमलव कितने, दो अंक के बाद है तो दो जीरो बढ़ा देंगे नीचे, और उसके बाद स्क्वायर कर लेंगे, उसके बाद प्लस करेंगे, फिर यहाँ से बाईस कर लेंगे, बाईस के बाद क्या करेंगे, दो जीरो फिर बढ़ा लेंगे, इसी तरह से करते करते नाइन तक जाएंगे। नाइन्टी नाइन बट्टे क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। ठीक दोस्तों, नाइन्टी नाइन बटे सौ हो जाएगा। इसी प्रकार से हम देखेंगे क्वेश्चन कैसे सॉल्व किए। नीचे आइए, नीचे देखते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। देखिए यहाँ पर है, जैसे मैंने क्या कहा ग्यारह बटे सौ हो जाएगा, और यहाँ पर देखिए वहाँ पर क्या था, ग्यारह बाईस, बाईस बटे सौ था, तो क्या किए हैं, दोनों में चेंज कर दिए हैं। ठीक दोस्तों, चेंज किए हैं, दो गुणे ग्यारह, यहाँ भी चेंज कर देंगे, नाइन गुणे ग्यारह, इस तरह से चेंज कर देंगे तो कॉमन क्या मिल रहा है, देखिए सभी में से ग्यारह बटे सौ सभी में कॉमन मिलेगा। तो क्या करेंगे, ग्यारह बटे सौ को कॉमन ले लेंगे, स्क्वायर में था तो स्क्वायर में ही बाहर आएगा आपका, स्क्वायर में बाहर आ गया। ठीक दोस्तों, अब जो बचेगा नंबर जो बच जाएगा हमारा क्या बच जाएगा, यहाँ से एक बच जाएगा, यहाँ से दो बच जाएगा, दो का स्क्वायर जो बचेगा स्क्वायर में ही रहेगा, फिर यहाँ पर तीन बच जाएगा, चार बच जाएगा, इस तरह से कितने नंबर तक बच जाएंगे, नाइन नंबर तक बच जाएंगे। और एक से नौ तक की स्क्वायर हमको वैल्यू दे दिया है, कितना वैल्यू था, दो सौ पचासी था। ठीक दोस्तों, यदि वैल्यू दे दिया है तो अब देखिए क्वेश्चन कितना आसान हो गया। ग्यारह के स्क्वायर एक सौ इक्कीस होता है और सौ का स्क्वायर आपका क्या हो जाएगा, दस हज़ार हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या करना है, देखिए आप लोग याद हो तो डायरेक्ट करिए या फिर मल्टीप्लाई करके कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम क्या किए, मल्टीप्लाई करके करके दिखा दिया हूँ आपको। नीचे देखिए एक सौ इक्कीस यहाँ से हो जाएगा और यहाँ पर क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ से सौ गुणे सौ किए थे तो सौ गुणे सौ मतलब क्या किए हैं, यहाँ से कट कर दिए हैं। ठीक दोस्तों, यहाँ से कट हो गया। यहाँ पर देखिए यहाँ से क्या किए हैं, दो से काट दिए, दो से नहीं पाँच से, पाँच पचे पच्चीस, अब पाँच सत्ते पैंतीस, अब पाँच दूना दस, अब जीरो, देखिए पाँच से कट जाएगा। उसके बाद क्या होगा, ग्यारह का गुणा करेंगे एक सौ इक्कीस आ जाएगा और संतावन ऊपर बढ़ जाएगा और नीचे क्या आ जाएगा, दो हज़ार बच जाएगा। ठीक दोस्तों, अब क्या करेंगे, देखिए अब क्या करेंगे, देखिए कितने जीरो, तीन जीरो है, ऊपर क्या करिएगा तीन जीरो बढ़ा दीजिएगा। तीन जीरो के बाद दशमलव लगा, बढ़ाना नहीं है, मतलब तीन जीरो के बाद आप दशमलव लगा सकते हैं, या फिर नौ लगाएं तो ही कोई बात नहीं है। नौ लगाने के बाद क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर जीरो जीरो रखेंगे, फिर क्या करेंगे दो से काटेंगे, दो से काटेंगे तो देखिए देखिए कितनी बार कटता है, दो तीन छः, दो चौको आठ, दो चौको आठ और दो सत्ते दो अठे सोलह और एक बचेगा तो दो पचे दस। ठीक है, तो क्या आ जाएगा हमारा, तीन अंक के बाद तीन अंक के बाद दशमलव लगा देंगे तो क्या आ जाएगा three point four four eight five. क्या आ जाएगा दोस्तों, three point four four eight five. जब आप लोग भाग देंगे तो ऐसे ही आएगा। देखिए जीरो से ज़्यादा कोई मतलब नहीं होता है, मतलब होता है लेकिन आपको समझने के ऊपर है कि दशमलव कितने अंक पर लगाना है, दशमलव कितने पहले लगाना है। तो मैं बता दिया आपको, जितना दशमलव के बाद जितने अंक होंगे उतने जीरो बढ़ाने होते हैं, या दशमलव लगाना है तो जितने जीरो हैं उतना पहले बढ़ाना पड़ेगा आपको। ठीक है दोस्तों, I hope ये बात आपको समझ में आ गया। अब टॉपिक चेंज कर देते हैं। टॉपिक चेंज हो गया आपका, अब वर्गों घनों का योगफल का समाप्त हो गया। इसमें से क्वेश्चन कमाते थे, एक ही क्वेश्चन पूछा हुआ था दो हज़ार अठारह में। ठीक है दोस्तों, अब हम लोग चलेंगे अगले टॉपिक पर। अगला टॉपिक देखेंगे कौन सा है, क्रमागत सम विषम संख्याओं को योग या गुणज के बारे में देखेंगे। क्रमागत सम संख्या दे दिया, विषम संख्या दे दिया, उसके गुणनफल पूछ लिया या फिर योगफल पूछ लिया, उन सब के बारे में सबसे बड़ी पूछ लिया, सबसे छोटी पूछ लिया, उन सब के बारे में चर्चा किया जाएगा। ठीक है दोस्तों, आइए देखते हैं। पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे। पहला क्वेश्चन, इसमें कोई कॉन्सेप्ट नहीं, कॉन्सेप्ट ये भी बता दूंगा इसी में, जो कॉन्सेप्ट क्लियर आपका तुरंत हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए छठा क्वेश्चन क्या है, तीन क्रमागत, पढ़िए, तीन क्रमागत क्या कर रहा है, तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या है, छाछठ है, तो बीच वाली संख्या क्या होगी। देखिए सिंपल सा तरीका आपको बता देता हूँ, क्या हो जाएगा आपका, बीच वाली जो संख्या ज्ञात करना होगा आपके लिए मैं बता देता हूँ कि छाछठ जहाँ पर है छाछठ रख लीजिएगा, सिक्सटी सिक्स है आपका ना। देखिए क्या करना है आपको, सिक्सटी सिक्स रखिएगा। ठीक दोस्तों, उसमें कितने पूरे तीन क्रमागत प्राकृतिक संख्याओं को तीन मतलब तीन से क्या करिएगा आप भाग दे दीजिएगा, जो नंबर है जितनी बार पूछेगा उससे हमको भाग देना है, तो तीन दूना छः, तीन दूना छः, तो हमारा क्या हो जाएगा बाईस हो जाएगा, हमारा मध्य पद हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए क्रमागत प्राकृतिक प्राकृतिक संख्या एक दो तीन चार पाँच होता है, तो बाईस के आगे क्या हो जाएगा आपका तेईस हो जाएगा, और पहले आ जाएगा आपका इक्कीस हो जाएगा। हमारा किसका पूछा हुआ है, बीच वाली संख्या पूछा हुआ है, तो बीच वाली संख्या क्या हो जाएगा बाईस हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर मैं क्वेश्चन में करवाया हूँ बाईस हो जाएगा। ठीक है, यदि पूछता कि सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी तो क्या हो जाएगा आपका तेईस हो जाएगा, सबसे छोटी संख्या क्या हो जाएगी इक्कीस हो जाएगी। एक क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है आपका, आपका लगभग रिपीटेड क्वेश्चन ये है। अभी हम आपको क्वेश्चन दिखाऊंगा कि यूपी टेट का पूछा हुआ है और जूनियर में Primary में का पूछा हुआ है। ठीक है दोस्तों, अब इसी के बारे में चर्चा किया जाएगा अगले क्वेश्चन में। देखिए अगला क्वेश्चन है टेट 2016 Primary में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, तीन के तीन क्रमागत, देखिए तीन के तीन क्रमागत मतलब तीन के मतलब वो क्या हो गुणज हो, क्रमागत गुणज संख्याओं का योग 99 है, योग कितना है 99 है, तो गुणज सॉरी तो गुणज क्या होंगे, देखिए दो बार आ गया, एक बार नहीं होगा, गुणज क्या होंगे। ठीक दोस्तों, अब मैंने तरीका क्या बताया आपको, तरीका जो बताया उसको उससे लगाइए, आसान तरीका है। कौन सा तरीका बताया मैंने आपको, ट्रिक जो बताया उसका ट्रिक यूज कीजिए। तीन क्रमागत के गुणज की संख्याओं का योग, देखिए जो योग होगा योग पहले लिख लीजिएगा, कितने क्रमागत है तीन क्रमागत है, तीन से इसमें भाग दीजिएगा तो हमारा मध्य पद ज्ञात हो जाएगा। तीन से भाग देंगे तो तीन त्रिक का नौ, तीन त्रिक का नौ, देखिए तैंतीस हमारा मध्य पद आ गया। अब आगे का कौन सा पद होगा, देखिए प्राकृतिक संख्या नहीं पूछा, इसमें क्या पूछा तीन के क्रमागत, तीन के क्रमागत गुणज संख्या, गुणज मतलब क्या होता है उसी का मल्टीप्लाई हो, मतलब उसी से कटे हो नंबर, तो क्या हो जाएगा तीन के आगे तैंतीस के आगे क्या हो जाएगा तीन जोड़ लीजिएगा, जोड़ने के बाद हमारा छत्तीस आ जाएगा और तीन घटा लीजिएगा तो हमारा तीस आ जाएगा, तो हमारा यही हो जाएगा तीस तैंतीस छत्तीस, यही तीनों हमारा नंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा तीस तैंतीस छत्तीस, यही हमारा क्या हो जाएगा तीनों नंबर हो जाएगा, हमारा ही आंसर हो जाएगा। टेट 2016 का सबसे आसान क्वेश्चन था, आप लोग देख सकते हैं कितने आसान आसान क्वेश्चन पूछे हुए हैं, लेकिन आप ट्रिक यूज करेंगे तभी, यदि आप लोग बेसिक से करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। ठीक दोस्तों, आप ट्रिक जरूर यूज करिएगा ये सब। ठीक दोस्तों, अब देखिए कह रहा है कि उन तीन क्रमागत संख्याओं का गुणनफल कितना होगा जिनका योगफल पंद्रह है। देखिए उन पूछ रहा उन तीन क्रमागत, देखिए क्रमागत संख्या पूछा है, किसका गुणनफल कितना होगा। देखिए क्रमागत मतलब एक दो तीन चार पाँच लगातार होना चाहिए। ठीक दोस्तों, इसमें लगातार हम सबसे पहले क्या करेंगे, इसका बीच का संख्या निकालेंगे तो आगे पीछे का दोनों बड़ी और छोटी दोनों निकल ही जाएगा, निकल ही जाएगा। तो क्या करना पड़ेगा, योगफल कितना दिया हुआ, पंद्रह दिया हुआ है, तो क्या करेंगे हम लोग पंद्रह लिख लेंगे। कितना, तीन क्रमागत, तीन है, देखिए चार आता तो चार से भाग देते हैं, पाँच आता तो पाँच से भाग देते हैं। ठीक है, जितनी बार पूछेगा उतने से भाग देंगे। तो तीन बार तीन क्रमागत है, तीन से भाग देंगे, तीन पच्चीस पंद्रह, तो बीच का पद क्या आ जाएगा हमारा, पता चल गया पाँच हमारा बीच का पद है, तो आगे क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा, पहले क्या हो जाएगा घटा लेंगे तो चार हो जाएगा। तो चार पाँच छः इनका गुणनफल पूछा हुआ है, तो चार गुणे पाँच गुणे छः, तो चार पच्चीस बीस, बीस छक्का एक सौ बीस, तो एक सौ बीस हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, किसका पूछा हुआ है, तीन क्रमांक संख्या का गुणनफल पूछा हुआ है, तो हमारा क्या हो जाएगा एक सौ बीस आंसर हो जाएगा हमारा, मतलब ए ऑप्शन सही हो जाएगा, एक सौ बीस आपका सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार से देखिए आप लोग का नौवां क्वेश्चन जो है आप लोग को पूछा हुआ क्वेश्चन है किसमें, देखिए टेट 2016 का जूनियर लेवल में पूछा हुआ क्वेश्चन है, सेम प्रोसेस है। देखिए क्या कह रहा है, यदि सात के तीन लगातार गुणज, देखिए तीन लगातार गुणज का योग सात सौ सतहत्तर हो तो सबसे छोटा गुणज क्या होगा। देखिए तीन लगातार गुणजों तो क्या करेंगे, तीन से इसमें क्या करेंगे, तीन से भाग देंगे और क्या सबसे छोटा गुणज होगा। देखिए सात के तीन गुणजों का योगफल इतना है तो सबसे छोटा, देखिए इसमें क्वेश्चन यदि सात के से क्वेश्चन पढ़ना कुछ गलत लग रहा है क्वेश्चन में, यदि सात के तीन लगातार, देखिए सात के गुणज होने चाहिए, मतलब सात से वो नंबर कटना चाहिए, सात के तीन लगातार गुणज। देखिए क्वेश्चन पढ़ने का तरीका आपको आना चाहिए। यूपी टेट सी टेट में क्वेश्चन यदि पढ़ लिए आप अच्छे से, क्वेश्चन पढ़ने का टाइम समझ गए क्या कह रहा है, तो क्वेश्चन करना बहुत ही आसान हो जाता है। कह रहा है सात के गुणे, मतलब सात से वो डिवाइड होना चाहिए, जो नंबर हो वो सात से डिवाइड होना चाहिए, और तीन लगातार, मतलब तीन लगातार गुणज होना चाहिए, वो मतलब तीन लगातार गुणजों का योगफल, मतलब उनका योगफल क्या होना चाहिए, सात सौ सतहत्तर होना चाहिए। तो सबसे छोटा, देखिए हमको तीनों निकालना नहीं है, हम डायरेक्ट निकाल सकते हैं इसको कैसे, सबसे छोटा गुणज संख्या क्या होगा उसके बारे में हम लोग देखेंगे। ठीक है दोस्तों, तो क्या करिएगा, सात सौ सतहत्तर लिखिएगा, देखिए जैसे लिखा हुआ हूँ, अब तीन तीन लगातार है तो तीन से भाग दीजिएगा, तीन दूना छः, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन नवा सत्ताईस, क्या हो जाएगा दो सौ उनसठ आ जाएगा आपका। एक क्या हो जाएगा आपका मध्य क्या हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा मध्य का हो जाएगा। हमको क्या करना है, छोटी निकालना है, क्या है इससे छोटी संख्या, देखिए सबसे छोटी संख्या निकालना है गुणा, तो क्या करेंगे हम लोग, इससे दो सौ उनसठ से छोटा क्या है, देखिए बहत्तर छाछठ, ये भी नहीं है, बहत्तर तो बड़ा हो जाएगा, छाछठ भी बड़ा हो जाएगा, उनसठ तो होगा, इससे कम क्या है बावन, हमारा ए ऑप्शन सही है। लेकिन हमको ऑप्शन से नहीं करना तो क्या करेंगे हम लोग, चेक कर लेंगे, क्या कर लेंगे, सात से डिवाइड में भाग देंगे, सात से डिवाइड करके भाग देंगे किसमें, दो सौ उनसठ जो आया हुआ है इसमें सात से भाग देंगे, चेक करेंगे, सात से चेक करेंगे तो सात त्रिकी इक्कीस, क्या हो जाएगा इक्कीस, यहाँ क्या बच जाएगा चार बच जाएगा, और सात सात त्रिक इक्कीस, चार सात सत्ते उनचास, देखिए ये बिल्कुल कट रहा है, ये भी आपका एक नंबर है। ठीक है दोस्तों, ये है, है ना। अब देखिए छोटी संख्या लेना है तो क्या करेंगे, सात त्रिक इक्कीस और एक बार और मतलब भाग देंगे सात सत्ते उनचास, और सात उनचास न करके सात छः के अड़तालीस, अड़तालीस भी नहीं है, सात सात सत्ते उनचास साठ छप्पन। ठीक है दोस्तों, देखिए इसमें क्या बता रहा है, ध्यान से देखेंगे एक बार फिर से, ठीक है। देखिए उनसठ, दो सौ उनसठ है, अब क्या करेंगे इसमें सात से भाग देंगे तो सात त्रिकी इक्कीस, चार बचा सात सत्ते उनचास। देखिए अभी सात का गुणा जो है, अब देखिए इसमें सात का गुणा जो है कि नहीं है, बावन, क्योंकि छोटा है तो सात चौक को सात त्रिकी इक्कीस, इक्कीस चार बता सात छके बयालीस। देखिए कट गया कि नहीं कट गया, ठीक दोस्तों, एक कट गया आपका। अब देखिए ये आपका इससे छोटा होगा कि नहीं होगा, ऐसे नहीं कर पाएंगे तो क्या करिएगा, इसमें से इससे सात घटा लीजिएगा। दो सौ उनसठ में बीच का नंबर हो गया, इसमें सात घटा लेंगे तब भी आपका क्या आ जाएगा, दो सौ बावन आ जाएगा। सबसे बड़ी पूछेगा तो क्या करेंगे, सात इसमें जोड़ देंगे तो दो पाँच नौ में सात जोड़ देंगे तो सबसे बड़ी संख्या भी निकल आएगी। और सबसे छोटी संख्या करेंगे तो क्या करेंगे, सात घटा लेंगे तब भी आपका आंसर। तीन तरीका इसे करने का, तीनों तरीका आपको बता दिया हूँ, किसी से भी आप कर सकते हैं, ऑप्शनल से भी देख सकते हैं, बीच वाले पद निकाल के सात घटा सकते हैं या सात बड़ी संख्या पूछे सात जोड़ के भी कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इससे आपके कई क्वेश्चन तैयार हो गए इस क्वेश्चन से। ठीक दोस्तों, अब अगले चलते हैं नौवें क्वेश्चन चलेंगे, नौवां क्वेश्चन देखेंगे, दसवां, सॉरी नौवां तो हो गया, दसवां देखेंगे। अब देखिए अब आ गया योग अंतर और गुणा पर प्रश्न। देखिए इस पर बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन बनता है आपके टेट में, जूनियर में कई बार पूछा हुआ क्वेश्चन है आपके, इसमें इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे, तो क्वेश्चन ध्यान से देखेंगे सभी लोग। पहला क्वेश्चन कह रहा है, इसमें आपको अच्छे अच्छे ट्रिक बताऊंगा, उसे आप लोग ध्यान से देखेंगे। ठीक दोस्तों, पहला क्वेश्चन कह रहा है दसवां का, दसवां देखेंगे इसका, दो संख्याओं का योग चालीस है तथा उनका अंतर छः है तो बड़ी संख्या क्या होगी। सबसे पहले हम लोग बेसिक से समझेंगे। क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का, सॉरी इसको ऊपर कर लेते हैं, देखिए दो संख्याओं का योग चालीस है तथा उनका अंतर छः है। देखिए दो संख्याओं का योग मतलब मान लीजिए पहला संख्या एक्स है, दूसरी संख्या वाई है, तो दोनों का योग क्या है चालीस है, और कह रहा है उसका अंतर क्या है एक्स माइनस वाई कर लेंगे तो छः हो जाएगा। ठीक है, अब क्या करना है, दोनों को पूछा हुआ है कि इसमें सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, एक्स वाई का मान निकालेंगे तभी तो पता चलेगा सबसे बड़ी क्या होगी। तो एक्स वाई का मान निकालेंगे क्या करेंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे, किसको, पहला पहला समीकरण को दूसरे समीकरण को। देखिए समीकरण एक मान लीजिएगा, समीकरण दो मान लीजिएगा, जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स हो जाएगा, यहाँ पर एक्स एक्स टू एक्स, यहाँ पर एक्स माइनस है तो यहाँ से कट जाएगा, तो वाई वाई कोई टर्म नहीं बचेगा, तो चालीस प्लस छः छियालीस हो जाएगा, और एक्स का मान क्या हो जाएगा यहाँ पर दो से भाग देंगे तो दो दूना चार, दो तीन छः, तेईस हो जाएगा। ठीक दोस्तों, वाई का मान क्या हो जाएगा, जब यहाँ से मान तेईस रखेंगे तो एक्स का मान देखिए एक्स क्या हो जाएगा, एक्स बराबर चालीस माइनस तेईस करेंगे, चालीस माइनस तेईस करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा सत्रह आ जाएगा। तो y का मान क्या हो जाएगा सत्रह हो जाएगा। तो सबसे बड़ी संख्या क्या हो जाएगी हमारी तेईस हो जाएगी, सबसे छोटी क्या हो जाएगी सत्रह हो जाएगी। दोनों दो संख्या थी तो सबसे बड़ी तेईस, तो तेईस कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। लेकिन आप लोग को पेपर में ऐसे नहीं करना है, बेसिक तरीका आप सीखे रहे हैं वो काम आएगा आपका, लेकिन आपको ट्रिक के साथ भी सीखना है। ट्रिक देखेंगे, ट्रिक क्या है इसका मैं बताता हूँ आप लोग को। ठीक है दोस्तों, ट्रिक ये है कि जब दो संख्याओं का योगफल दे दिया है चालीस और अंतर दे दिया है छः, तो क्या करेंगे, सबसे बड़ी संख्या क्या होगी, देखिए संख्याओं का योग क्या करेंगे ऊपर लिख देंगे। ठीक है दोस्तों, ऊपर लिख देंगे संख्याओं का योग, ठीक है, और नीचे लिख लेंगे जो उसका दोस्तों, ठीक है, नीचे क्या कर लेंगे, अंतर कर लेंगे। ठीक दोस्तों, क्या हो जाएगा इसका अंतर, अंतर देखिए ऊपर क्या हो जाएगा आपका चालीस और नीचे क्या अंतर है आपका, क्या है आपका छः है। ठीक है, अब क्या करिएगा, दोनों को जोड़िएगा, दोनों को जोड़ने के बाद दो से भाग दे दीजिएगा, तो हमारा क्या आ जाएगा, बड़ी संख्या आ जाएगी, जो योग है और अंतर है। ठीक है दोस्तों, योग और अंतर दोनों को जोड़ लीजिएगा, दोनों को जोड़ने के बाद दो से भाग देंगे तो हमारी बड़ी संख्या आ जाएगी। यदि हमको छोटी संख्या निकालना है तो क्या करेंगे, जितना योगफल दिया हुआ है, योग दिया हुआ है, अंतर में से घटा लेंगे और दो से भाग दे देंगे, हमारा क्या हो जाएगा, छोटी संख्या का। जैसा मैं दिखा रहा हूँ आपको, देखिए यहाँ पर क्या दिया हुआ है, देखिए योग दे दिया है चालीस, अंतर दे दिया है छः, दोनों को जोड़ लिए हैं, जोड़ने के बाद दो से भाग दे दिए तो क्या आ गया, तेईस आया कि नहीं। ये देखिए बड़ी संख्या ज्ञात करने के लिए है। देखिए ट्रिक समझेंगे तभी आपको टाइम बचेगा एग्जाम में, टाइम बचेगा तो और सब्जेक्ट भी कर सकते हैं। मैथ्स में देखिए बहुत टाइम कंज्यूम होता है, इसीलिए मैं आप लोग को ट्रिक, हर एक क्वेश्चन का ट्रिक बताता रहूँगा, ट्रिक से आप क्वेश्चन जरूर करिएगा और बेसिक तरीका ही बताऊंगा, बेसिक तरीके से भी आप कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, देखिए आसान है कि नहीं। आप देखिए क्वेश्चन पढ़ने की होती है, यहाँ से मत देखिए, आप लोग इसको मिटा देता हूँ, आप ऊपर देखिए, ऊपर दिखाता हूँ। दो संख्याओं का योग चालीस है, अंतर छः है, तो क्या करेंगे, चालीस बड़ी संख्या पूछा है तो चालीस प्लस छः डिवाइड बाई टू कर लीजिए, छियालीस, छियालीस बटे दो, दो तीन दो दूना चार, दो तीन छः, तेईस, डायरेक्ट आंसर हो जाए, पाँच सेकंड में हो जाएगा। कि दोस्तों अगला क्वेश्चन इसी टाइप से है, देखेंगे अगला क्वेश्चन ध्यान देंगे। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि दो संख्याओं का योग पचहत्तर है, उनका अंतर देखिए। अब आपको डायरेक्ट बेसिक तरीका नहीं बताऊंगा, इसमें बेसिक तरीका एक बार बताऊंगा, उसका ट्रिक से केवल किया जाएगा। योग कितना है, योग आपका पचहत्तर है, अंतर पच्चीस है, दोनों को जोड़ लेंगे, जोड़ने के बाद दो से भाग देंगे तो क्या आ जाएगा, पचास आएगा, बड़ी संख्या पचास आ जाएगी। और छोटी संख्या निकालना है तो पचहत्तर माइनस पच्चीस कर लेंगे, योग दोनों का अंतर कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, पचास आएगा, पचास में से दो से भाग दे देंगे तो हमारा पच्चीस हो जाएगा। छोटी संख्या पच्चीस, बड़ी संख्या पचास हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो दोनों का क्या पूछा है, गुणनफल पूछा है। ठीक है, तो दोनों का गुणनफल क्या है, पचास गुणे क्या हो जाएगा, पच्चीस, तो पच्चीस पच्चीस एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और जीरो, तो क्या हो जाएगा, बारह सौ पचास। तो क्या हो जाएगा आंसर हमारा, बारह सौ पचास। देखिए बारह सौ पचास दिया हुआ कि नहीं दिया हुआ है, यहाँ पर पचास गुणे पच्चीस करेंगे तो बारह सौ पचास आ जाएगा। ठीक दोस्तों, अगला अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। देखिए बहुत आसान क्वेश्चन है, आप लोग ट्रिक का यूज करिएगा, बेसिक सीखे रहिए, बेसिक आप लोग अपने नोट्स बनाइए, बेसिक भी लिखिए, ट्रिक के साथ भी लिखिए और प्रैक्टिस क्वेश्चन भी करते रहिए बुक से भी, या फिर मैं क्वेश्चन प्रैक्टिस आप लोग को करवाता रहूँगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कराऊंगा, उसका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व करवा के आप लोग को और ज़्यादा से ज़्यादा कराऊंगा। ठीक है दोस्तों, आइए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखेंगे ध्यान से। अगले क्वेश्चन पर आइए। अगला क्वेश्चन देखिए बारह का है। बारह का देखिए कह रहा है कि दो संख्याओं का योगफल आठ है तथा उनका गुणनफल पंद्रह है तथा उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा। देखिए ये भी एक तरीका है करने का, इसका तरीका सीखेंगे सब लोग। कह रहा है कि दो संख्याओं का योगफल आठ है, उनका गुणनफल पंद्रह है, तो उनके गुणनफल, उनके व्युत्क्रमों का योगफल क्या होगा। ठीक है दोस्तों, अब इसको देखिए ध्यान से समझेंगे सब लोग।
ठीक दोस्तों, इस क्वेश्चन को देखिए कैसे करना है। सबसे पहले क्या करिएगा, योगफल पूछा, एक फल दिया है, दो संख्याओं का एक फल, सॉरी, तो क्या करेंगे हम लोग, दो संख्याओं का एक फल है तो क्या करेंगे, गुणनफल इतना है, योगफल इतना है, तो क्या करेंगे हम लोग, देखिए इसमें एक संख्या एक हो जाएगी, एक सात हो सकेगी, या फिर तीन ले लेंगे, या दो ले लेंगे, या छः ले लेंगे, और दूसरा क्या है, तीन ले लेंगे या पाँच ले लेंगे। तो देखिए इसका गुणनफल करेंगे तो सात आएगा, और इसका छः दूना बारह आएगा, पाँच तीन पंद्रह, गुणनफल कितना है पंद्रह, तो हमारी संख्या क्या हो जाएगा तीन और पाँच हो जाएगी। तो प्रथम संख्या क्या ले लेंगे, तीन ले लेंगे, दूसरी संख्या पाँच लेंगे। ठीक है, आप लोग को इसी टाइप से आएगा कि आप लोग जल्दी से समझ सकें कि वो संख्या क्या हो सकती है। एग्जाम इसी से इतने कठिन पेपर नहीं आते हैं आपके टेट में या सी टेट में या फिर जूनियर लेवल में। ठीक दोस्तों, तो आप लोग को इतना आसान देगा, तुरंत आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ कौन सा नंबर होगा। तो पहली संख्या क्या तीन है, दूसरी संख्या पाँच है। अब इसका क्या कर रहा है कि उनके व्युत्क्रमों का एक, इसका व्युत्क्रम क्या हो जाएगा एक बटे तीन और एक बटे पाँच। ठीक दोस्तों, अब इसको सॉल्व करेंगे तो क्या उसका एलसीएम लेंगे तो पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, और ऊपर क्या हो जाएगा तीन पच्चीस पंद्रह, पाँच प्लस तीन, तो क्या हो जाएगा आठ बटे पंद्रह आपका व्युत्क्रमों का योग आ जाएगा। लेकिन हमको क्या करना है, बेसिक से नहीं करना, मैं आपको बेसिक तरीका बता देता हूँ, लेकिन आपको बेसिक से बिल्कुल नहीं करने हैं। ठीक दोस्तों, आपको क्या करना है, ट्रिक के साथ करना है। हमको क्या कह रहा है कि योगफल क्या है हमारा, योगफल आठ है, योगफल लिख दीजिएगा, योगफल आठ लिख दीजिएगा ऊपर, और उसका अब क्या है व्युत्क्रम, व्युत्क्रम का मतलब क्या होता है, व्युत्क्रमों का योगफल पूछा है, क्या करेंगे गुणनफल नीचे कर लीजिएगा, क्या करेंगे योगफल बटे गुणनफल लिख लीजिएगा, जो आपका आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो योगफल क्या दिया हुआ है देखिए दोस्तों, योगफल कितना आपका दिया हुआ है आठ दिया हुआ है, और गुणनफल पंद्रह था। तो बेसिक से करने पर जब जोड़े थे तो कितना आठ बटे पंद्रह था, और डायरेक्ट ट्रिक से किए हैं तब भी आठ बटे पंद्रह ही आएगा। कहीं भी इस तरह दिया हो आप लोग को योगफल दे दिया हो गुणनफल दे दिया हो तो क्या करेंगे उनके व्युत्क्रमों का पूछ लेगा तो वही उसका उल्टा हो जाएगा। आपको सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। ये भी क्वेश्चन आपका पूछा हुआ है, इस समय भी आपका आया क्वेश्चन था दो हज़ार उन्नीस का जो पेपर हुआ था उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा हुआ था, एकदम सिमिलर यही क्वेश्चन इसी टाइप से था। ठीक है दोस्तों, आप लोग इसी तरह से पढ़ेंगे तभी आप लोग का सिलेक्शन जल्दी और अच्छे मार्क्स भी ला सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग अच्छे से पढ़िए, ट्रिक से आप लिखते जाइए कि कैसे क्वेश्चन आएंगे तो कैसे हमको करना है, नहीं तो ज़्यादा क्वेश्चन करेंगे, बड़े-बड़े क्वेश्चन करेंगे तो आप लोग उसमें फंस जाएंगे और जो आप लोग को आते हुए क्वेश्चन नहीं कर पाएंगे। ठीक दोस्तों, एक दो क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो सब लोग नहीं कर पाते हैं, उस पर आप लोग मत भिड़िए। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा पच्चीस तक के जो नॉर्मल क्वेश्चन आते हैं, मॉडरेट में आते हैं, उनको आप लोग कर सकते हैं, हार्ड क्वेश्चन को छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो आता है तो उसको तो अच्छे से कर सकते हैं। और हम तो पुराने क्वेश्चन सारे कराएंगे आपको प्रीवियस ईयर के, आप उसको देख के कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगला देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन चलिए, अगला कह रहा है कि ये दो संख्याओं का अंतर तथा गुणनफल क्रमशः पाँच और छत्तीस हो तो उनके व्युत्क्रमों का अंतर बताइए। देखिए टेट 2013 में पूछा हुआ है, मैं बोला ना आपको 2013 में पूछा हुआ है और प्राइमरी लेवल का क्वेश्चन है ये। ठीक है दोस्तों, क्या कह रहा है, दो संख्याओं का अंतर कितना है। देखिए योगफल आए या अंतर आए दोनों एक ही मतलब है। योगफल या अंतर ऊपर लिखेंगे, गुणनफल क्या करेंगे, अंतर गुणनफल, देखिए योगफल या अंतर ऊपर लिख देंगे, नीचे क्या लिखना है आपको, गुणनफल जो आएगा उसका गुणनफल लिख लेना है। तो इसमें क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, देखिए अंतर दे दिया पाँच, गुणनफल दे दिया छत्तीस, तो पाँच बटे छत्तीस आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, जैसे योगफल पहले किए थे उसी तरह अंतर भी कर लेंगे, दोनों आंसर सेम है। बेसिक से भी करेंगे तो बेसिक्स भी वही आंसर, तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए कितने आसान आसान क्वेश्चन आपके टेट में पूछे जाते हैं, आप लोग अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको सौ से ज़्यादा भी मार्क्स पा सकते हैं। आप और कोशिश करेंगे तो एक सौ बीस क्रॉस हो सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आप लोग को ट्राई करना अच्छे से पूरे सब्जेक्ट पढ़िए आप लोग, मैथ साथ में लेके चल रहे हैं। मैथ इसीलिए जल्दी जल्दी करवाने के चक्कर में आप लोग को हम लोग क्या कर रहे हैं, जल्दी से सोल्यूशन आपको बता रहा हूँ, कैलकुलेशन ज़्यादा मैं टाइम नहीं ले रहा हूँ, इसीलिए आप लोग को लिख के बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं डायरेक्ट बोर्ड पर नहीं बता रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, तो अब आइए चौदह क्वेश्चन पर, और ये टेट 2017 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि जूनियर लेवल का क्वेश्चन है। देखिए दो प्राकृतिक संख्याओं का योग आठ है, यदि उनके व्युत्क्रमों का योग आठ बटे पंद्रह है तो दोनों संख्याओं को ज्ञात कीजिए। क्या कह रहा है, दोनों संख्याओं को ज्ञात करना है। इसमें देखिए क्वेश्चन को पलट दिया गया है। ठीक है, इसको क्या करेंगे आप लोग ऑप्शन से भी कर सकते हैं और आप लोग थोड़ा दिमाग लगा के भी कर सकते हैं कि क्या हो सकता है। देखिए क्या कह रहा है कि व्युत्क्रमों का ऊपर क्या होता है, ऊपर आपका क्या होता है, योगफल होता है, देखिए लिखा हूँ, और नीचे क्या होता है, गुणनफल होता है। योगफल में क्या करेंगे, कौन सी संख्या हो जाएगी, देखिए कौन सा योगफल होगा, गुणनफल कितना हो जाएगा, पंद्रह आना चाहिए। कौन सी संख्या हो जाएगी, देखिए एक साथ लेंगे तो नहीं होगा, और दो छः लेंगे तब भी नहीं होगा, लेकिन तीन और पाँच लेंगे तो बिल्कुल हो जाएगा। तीन और पाँच लेंगे तो तीन पाँच तीन आठ और तीन पच्चीस पंद्रह, देखिए आठ बटे पंद्रह मिला कि नहीं मिला। आप लोग क्वेश्चन भी ट्राई कर सकते हैं, ऑप्शनल में एक साथ नहीं होगा, चार छः भी नहीं होगा, दो छः भी नहीं होगा, क्योंकि गुणनफल नहीं आएगा। तीन पाँच आपका हो जाएगा, डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, आप लोग ऑप्शन से भी चेक कर सकते हैं, यदि आपको टाइम कम मतलब टाइम नहीं है तो ऑप्शन में चेक करेंगे, मिलाएंगे तो आपका आंसर जरूर मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और तरीका भी बता दिया करने का आपको, जैसे पीछे जो बेसिक तरीके से होता है वहाँ से भी बता दिया हूँ, वहाँ से भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब आगे चले जाइए पंद्रह क्वेश्चन पर चलते हैं, पंद्रह नंबर पर। ठीक है दोस्तों, पंद्रह क्वेश्चन कह रहा है कि दो संख्याओं का क्या कह रहा है, दो संख्याओं का योगफल बत्तीस है तो उनमें से यदि एक संख्या माइनस छत्तीस हो तो दूसरी संख्या दे। सी टेट सी टेट दो हज़ार बारह का क्वेश्चन है ये। ठीक है दोस्तों, कितना आसान क्वेश्चन है। क्या कह रहा है, दो संख्याओं का योगफल बत्तीस है तो उनमें से यदि एक संख्या माइनस छत्तीस है तो दूसरी संख्या क्या होगी, तो दोनों का योगफल निकाल लीजिए। फर्स्ट पहली संख्या हो गया, दूसरी संख्या का योगफल क्या है, बत्तीस दे दिया है। अब पूछा है एक संख्या छत्तीस, एक संख्या के मान रख लीजिए तो दूसरी संख्या नहीं ज्ञात कर लेंगे, तो दूसरी संख्या में इसे पक्षांतर कर लीजिए, तो बत्तीस इधर माइनस में इधर क्या हो जाएगा प्लस छत्तीस, तो क्या हो जाएगा छः दो आठ तीन तीन छः अड़सठ हो जाएगा आपका। तो हमारा कौन सा आंसर होगा, दूसरा मान क्या हो जाएगा, अड़सठ हो जाएगा। ठीक दोस्तों, कितने आसान आसान क्वेश्चन है, आप जल्दी कर सकते हैं। आप अगले क्वेश्चन चलेंगे। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए अगला क्वेश्चन है, यदि किन्हीं दो प्राकृतिक संख्याओं का योग 48 है तो उक्त संख्याओं का अनुपात कदापि, देखिए उनका अनुपात कदापि नहीं होगा। देखिए इसमें से तीन अनुपात होगा और चौथा नहीं होगा। तो करने का तरीका यही है कि दोनों को जोड़िएगा, जो अनुपात है जोड़ने के बाद क्या करिएगा, अड़तालीस में हमको भाग दीजिएगा। तो देखिए पाँच तीन आठ भाग दीजिए, कट जाएगा, आठ छः अड़तालीस कट गया, बिल्कुल इसका अनुपात होगा। इसका जोड़िए सात पाँच बारह, बारह में से भाग दीजिए तो बारह चौक अड़तालीस ये भी कट गया, ये भी होगा। ठीक दोस्तों, देखिए कौन सा कदापि नहीं होगा, ऑप्शन में कह रहा है कदापि नहीं होगा, उसका आंसर ढूंढना है। और छः दो आठ, आठ छः अड़तालीस ये भी होगा। ठीक दोस्तों, ये देखिए दो बार पाँच जोड़ेंगे तो पाँच दो सात, सात से कटेगा अड़तालीस, कभी नहीं कटेगा। हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, दो दस, दो अनुपात पाँच हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि इससे कट नहीं रहा है, इसलिए इसका अनुपात नहीं होगा। ठीक दोस्तों, ये देखिए ये सब ट्रिक आपको यूज करना पड़ेगा टेट में, यदि इसको सॉल्यूशन करने लगे तो बहुत टाइम लगेगा आपको करने में। ठीक दोस्तों, अब आगे आ जाइए, आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन सत्रह का क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का गुणनफल अड़तालीस है तो उनके वर्गों का योगफल सौ है, तो इन दोनों संख्याओं का योगफल ज्ञात कीजिए। देखिए ये लास्ट क्वेश्चन है आज के टॉपिक का। अगले टॉपिक में हम लोग पढ़ेंगे Number System का चौथा क्लास। ठीक दोस्तों, अब देखिए उसमें हम लोग क्या करेंगे, तो उसमें देखेंगे कि डिविजिबिलिटी रूल पढ़ेंगे, उन सब के बारे में चर्चा किया जाएगा उस क्लास में। ठीक है, उसमें एक वैल्यू दे देंगे, उसमें ए बी का मान फाइंड करना बीच में दे दिया जाएगा। ठीक दोस्तों, तो सत्रह क्वेश्चन पढ़िए, क्या करा है कि दो संख्याओं का गुणनफल क्या है, अड़तालीस है, तो और उनके वर्गों का योगफल सौ है। तो पहले लिख लीजिए, क्या करेंगे, दो संख्या मान लीजिए, एक्स मान लीजिए और वाई मान लीजिए। ठीक है दोस्तों, एक्स और वाई मान लेंगे, नीचे कर लीजिए, क्या मान लेंगे, एक्स एंड वाई मान लेंगे। उनका गुणनफल क्या है, एक्स वाई का गुणनफल अड़तालीस दे दिया है, और वर्गों का योगफल देखिए, वर्गों मतलब X square plus Y square का सौ दे दिया है। तो पूछा क्या है, तो दोनों का योगफल याद करिए, दो दोनों वैल्यू पूछे हैं, एक्स और वाई माने हैं, इसका मान पूछा हुआ है। ठीक दोस्तों, तो क्या करेंगे, देखिए एक्स वाई का मान ज्ञात हो गया, एक्स स्क्वायर प्लस वाई का मान ज्ञात हो गया। तो हम देखिए एक फॉर्मूला पढ़े थे, छः सात आठ में पढ़ा हुआ था, क्या पढ़े थे, ए प्लस बी का होल स्क्वायर पढ़े हुए थे। तो क्या होता था, A square plus B square plus two A B, क्या होता था, A plus two A B. यदि माइनस होता था यहाँ पर माइनस होता था, फिर तो हमसे प्लस है तो प्लस ही लिखेंगे, तो वही फार्मूला यहाँ यूज करेंगे। कौन सा फार्मूला ले लेंगे, एक्स, देखिए एक्स सॉरी यहाँ पर देखिए एक्स प्लस वाई का होल स्क्वायर ले लेंगे। यहाँ से हमको क्या लेंगे, एक्स प्लस वाई का मान निकल सकता है। तो क्या करेंगे, इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वायर मतलब एक्स स्क्वायर, बी स्क्वायर मतलब वाई स्क्वायर, टू ए बी का मतलब टू एक्स वाई। तो दोस्तों अब देखिए एक्स प्लस वाई का मान हमारा क्या है, एक्स प्लस वाई का मान दिया हुआ है कितना है, सौ रख देंगे, और एक्स वाई का मान कितना है, अड़तालीस है, और दो से गुणा कर लेंगे। ठीक दोस्तों, अब एक्स प्लस वाई का मान क्या है, सौ गुणे क्या हो जाएगा, अड़तालीस दूना छियानवे, तो छियानवे हो जाएगा। अब क्या करेंगे, एक्स प्लस वाई का मान कितना हो जाएगा, एक्स वाई होल स्क्वायर का मान एक सौ छियानवे हो जाएगा। अब एक्स वाई का मान निकालेंगे तो अंडर रूट में एक सौ छियानवे हो जाएगा। ठीक है, एक सौ छियानवे किसका स्क्वायर रूट है, चौदह का है, तो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस वाई बराबर क्या हो जाएगा हमारा, चौदह हो जाएगा। यही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक दोस्तों, हमारा कौन सा हो जाएगा आंसर, एक्स प्लस वाई बराबर चौदह हो जाएगा। ठीक दोस्तों, तो आज का ये टॉपिक आपका समाप्त होता है सारा। हम लोग अगले, अगले टॉपिक में पढ़ेंगे जो मैं बताऊँ अभी कि हम लोग डिविजिबिलिटी रूल पढ़ेंगे सारे। उसके बाद एक दो और क्लास लेंगे Number System को समाप्त करने के बाद, एक एक नियम एलसीएम एचसीएफ एक एक दिन में सब समाप्त करेंगे। ये थोड़ा लंबा चैप्टर था आपका Number System का, इसलिए थोड़ा टाइम लग रहा है इसमें, ठीक है। इसके बाद आपका छोटे छोटे टॉपिक हैं, छोटे टॉपिक कवर करके आप लोग को हम लोग चलेंगे ज्योमेट्री पर। ज्योमेट्री बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। ज्योमेट्री हो गया, परसेंटेज हो गया, प्रॉफिट लॉस हो गया, ये जो क्वेश्चन है आपके बहुत इंपॉर्टेंट है। और Number System तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, इस इंपॉर्टेंट था इसीलिए पढ़े हैं। और एलसीएम एचसीएफ से भी क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं। ठीक दोस्तों, तो आज की वीडियो में इतने ही तक, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ठीक दोस्तों, आज के लिए धन्यवाद।